दोस्तों आज हम दो ऐसे विभागों के बारे में बात करेंगे जिसमें 25,000 से ज़्यादा पदों पर आपके आवेदन मांगे जा रहे हैं। सीधी भर्ती आपकी रहने वाली है, कोई भी एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा। सितंबर में आपका यहाँ पे ज्वाइनिंग भी मिल जाएगी। वैकेंसी के बारे में सारी अपडेट जानने के लिए आपको वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों जो दो विभाग रहेंगे, कौन से विभाग आपके रहने वाले हैं, इसमें आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एज लिमिट का क्राइटेरिया, कौन से स्टेट की आपकी वैकेंसी रहेगी, पूरा डिटेल में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में। तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में आपकी किसान कल्याण तथा किसान विभाग की तरफ से आपकी जो ऑफिशियल वैकेंसी निकाली गई है उसके ऑनलाइन आवेदन मांगे जा रहे हैं, जिसमें आपके कृषि विस्तार अधिकारी, वरिष्ठ कृषि विस्तार अधिकारी, वरिष्ठ प्राविधिक और यहाँ पे मानचित्रक और कृषि पर्यवेक्षक के पदों पर आवेदन मांगे जा रहे हैं। आवेदन आपके ऑनलाइन तिथि प्रारंभ हो चुकी है 14 जुलाई से और लास्ट डेट आपकी रहने वाली है 15 अगस्त 2022। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है लास्ट डेट से पहले पहले आवेदन ज़रूर कर लीजिएगा। अब आपको यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पोस्टों के बारे में भी बता देते हैं। ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी की 1996 पोस्ट आपकी रहेगी। सेम अगर हम बात करें कृषि विकास अधिकारी की तो उसके 1512 पद आपके रहेंगे। मानचित्रक के 2215 और कृषि पर्यवेक्षक के 5239 पद आपके रहने वाले हैं। आगे दोस्तों हम बात करेंगे बाकी की अदर डिटेल, जैसे कि आपके टोटल मिला के 10,970 पद रहने वाले हैं। आयु सीमा अगर यहाँ पे देखें तो 18 से 40 वर्ष के बीच में होना ज़रूरी है। चयन प्रक्रिया आपकी ऑनलाइन लिखित परीक्षा कंडक्ट करवाई जाएगी। और वैकेंसी के लिए आवेदन शुल्क की अगर हम बात करें तो जनरल, OBC, EWS उम्मीदवार के लिए 200 रुपये, वहीं SC, ST और महिला शारीरिक विकलांग के लिए 100 रुपये मात्र आपके फीस के रहेंगे। और दोस्तों आवेदन कैसे करना पड़ेगा, इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाली www.agricoop.nic.in, जो कि किसान कल्याण विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाली है, वहाँ पर जाके आपको आवेदन करना पड़ेगा। अब आगे हम देख लेते हैं योग्यता। तो दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन में ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी के लिए ग्रेजुएशन एग्रीकल्चर के अंदर, वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी के लिए भी एग्रीकल्चर में ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। आपको बता दूं दोस्तों कि यहाँ पे मानचित्र के पोस्ट के लिए 12वीं पास, सर्वेक्षण में 1 साल का डिप्लोमा मांगा गया है और यहाँ पे कृषि पर्यवेक्षक के लिए 12वीं पास एग्रीकल्चर के होना जरूरी है। तो दोस्तों मिनिमम 12th पास और मैक्सिमम आपकी ग्रेजुएशन मांगी गई है आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन। आवेदन ज़रूर कीजिएगा। अब चलते हैं यहाँ पे दूसरी वैकेंसी की तरफ। दोस्तों दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे प्रयोगशाला सहायक भर्ती के बारे में। परीक्षा शुल्क आपका मात्र 100 रुपये रहने वाला है। पदों का विवरण आपको बता देता हूँ। प्रयोगशाला सहायक भौतिक शास्त्र के अंदर आपके 230 वैकेंसीज निकल चुकी है। अगर हम रसायन शास्त्र की बात करें, केमिस्ट्री की आपकी तो 230 वैकेंसीज रहने वाली है और जीव विज्ञान प्रयोगशाला सहायक की आपकी 230, टोटल मिला के 690 वैकेंसीज आपकी निकल चुकी है। ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मात्र 100 रुपये आपका एप्लीकेशन चार्जेस लगेगा, जिसमें प्रयोगशाला सहायक भौतिक शास्त्र और प्रयोगशाला सहायक रसायन शास्त्र का जो पे स्केल आपका रहने वाला है 35,400 से लेकर के 1,12,000 आपका रहेगा। और राज्य सरकार या केंद्र सरकार, इसके अलावा आपको बता दूं कि यहाँ पे मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपको यहाँ पे ग्रेजुएशन की डिग्री, स्नातक की डिग्री चाहिए मिनिमम 50% मार्क्स के साथ में। यह आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगी गई है।
दोस्तों सेम आपका बायोलॉजी के अंदर भी यही क्राइटेरिया रहेगा। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और सभी कोटि के निःशक्त आरक्षित अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम 45% रखा गया है। आपके यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन, मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी जो रखी गई है स्नातक की डिग्री होना ज़रूरी है। आगे हम देख लेते हैं बाकी के अदर डिटेल, जैसे कि एज लिमिट का क्राइटेरिया, तो न्यूनतम उम्र सीमा आपकी 21 वर्ष की रखी गई है। अब दोस्तों प्रयोगशाला सहायक की जो आपके ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि है उसके बारे में देख लेते हैं। नोटिफिकेशन आपका रिलीज हो चुका है। 29 अगस्त से आपके आवेदन स्टार्ट होने जा रहे हैं और 28 सितंबर आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। परीक्षा भुगतान शुल्क की तिथि आपकी यहाँ पे 30 सितंबर तक रहेगी। मध्य रात्रि तक आप आवेदन कर सकते हैं। ये पूरा प्रोसेस मैंने बता दिया है। वैकेंसी के लिए अगर आपको आवेदन करना है, झारखंड की वैकेंसी रहने वाली है, आवेदन ज़रूर कीजिएगा। अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।